Hello students, so today we will discuss about कि क्या हम जो भी हम टैली का सिलेबस पढ़ेंगे, क्या क्या हम उसमें टॉपिक्स कवर करेंगे। तो आइए जानते हैं कि जो जो मैं आपको इन वीडियोस के थ्रू आपको टैली के बारे में बताऊंगा उसमें क्या क्या चीजें इंक्लूड है। तो सबसे पहले हम जो वीडियो पढ़ेंगे या जो भी आप वीडियोस आप देखेंगे वो सबसे पहला कोर्स होगा टैली का इंट्रोडक्शन ऑफ टैली, जिसमें टैली के इंट्रोडक्शन के बारे में आपको बताऊंगा कि टैली क्या होता है, क्या इसके वर्जन है, क्या टैली का बैकग्राउंड है। नेक्स्ट इसका टॉपिक आएगा कंपनी क्रिएशन, जिसमें आपको कंपनी क्रिएट करना या बैकअप या उसका रीस्टोर, इस तरीके की इंफॉर्मेशन आपको मैं दूंगा, जिसमें कंपनी कैसे क्रिएट की जाती है, किस तरह इनेबल होती, किस तरह डिसेबल होती। तो ये आपको सेकंड टॉपिक आपको मैं बताऊंगा। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो होगा हमारा लेजर क्रिएशन, जिसमें हम लेजर क्रिएट करेंगे, किस तरह से लेजर क्रिएट होते हैं, ऑल्टर होते हैं या डिस्प्ले होते हैं। देन आते हैं हमारे कॉन्फ़िगरेशन पार्ट पे, जो कि F12 है। कॉन्फ़िगरेशन मतलब सेटिंग्स, जैसे आप अपने मोबाइल की सेटिंग करते हैं उसी तरह टैली सॉफ्टवेयर है, उसी कुछ सेटिंग्स होती हैं जो कि हम F12 से करते हैं, वो मैं आपको इस टैली के कोर्स में सिखाऊंगा। देन आते हैं हम अकाउंटिंग फीचर, हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा। उसके बाद हम आते हैं F11, जो कि हमारा अकाउंटिंग फीचर विद इन्वेंट्री होगा और विदाउट इन्वेंट्री, यानी हम अगर स्टॉक मेंटेन करते हैं या सिर्फ अकाउंट्स ही मेंटेन करते हैं। देन नेक्स्ट हमारा टॉपिक होगा इन्वेंट्री फीचर, जिसमें हम बिल वाइज डिटेल्स बनाएंगे या हाउ टू मेंटेन स्टॉक। कोई भी स्टॉक अगर आपने मेंटेन करना है या बिल वाइज डिटेल देखनी है तो वो कैसे बनानी है। देन नेक्स्ट आता है हमारा स्टैचुरी, स्टैट्यूटरी एंड टैक्सेशन, जो कि जिसका ऑप्शन है F11, यानी कोई भी हमने टैक्स जैसे GST या टीडीएस अगर हमने इनेबल करना है तो वो हम किस तरीके से करेंगे। अगर आपने कोई भी टैक्स डालना है, सपोज कोई भी आपके पास बिल आया और आपने टैक्स डालना है तो कैसे डालेंगे, तो ये हम इस स्टैट्यूटरी एंड टैक्सेशन पार्ट में पढ़ेंगे। देन नेक्स्ट आता है स्टॉक ग्रुप। स्टॉक ग्रुप में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग स्टॉक के ग्रुप क्रिएट करते हैं, स्टॉक आइटम्स क्रिएट करते हैं। कि कोई भी अगर आप किसी भी मैन्युफैक्चरिंग या किसी भी ऐसे स्टोर में काम करते हैं जहां पर आपको स्टॉक मेंटेन करना है तो वो हम किस तरीके से करेंगे, तो वो हम इस टॉपिक में जानेंगे। देन नेक्स्ट आता है हमारा अकाउंटिंग फीचर, जिसमें हम अकाउंट्स विद इन्वेंट्री को इंटीग्रेट करके हम देखें क्या क्या चेंजेस आते हैं, हमने इनवॉइस कैसे क्रिएट करना है। देन हमारा मेन पार्ट स्टार्ट होता है यहाँ से GST के बारे में। GST में हम पढ़ेंगे कि सबसे पहले पढ़ेंगे हम कि इंट्रोडक्शन, कि GST है क्या, कैसे आया, इसकी हिस्ट्री के बारे में। देन ग्लोबली, देन GST का पार्ट टू, कि GST की क्लासिफिकेशन हम GST में किस तरीके से करते हैं, कोई भी गुड्स या सर्विसेज हैं उसकी हम क्लासिफिकेशन किस तरीके से होती है वो हम इस पार्ट में पढ़ेंगे। देन आते हैं हम नेक्स्ट पार्ट जो कि है GST पार्ट थ्री, जो कि है इंटर स्टेट या इंट्रा स्टेट, यानी कोई भी सेल या परचेज जो कि इंटर स्टेट है, विद, विद इन द स्टेट है या आउटसाइड द स्टेट है, वो हम इस पार्ट में पढ़ेंगे। देन आते हैं हम नेक्स्ट टीडीएस। टीडीएस के बारे में कंसेप्ट पढ़ेंगे हम इस पार्ट में, टीडीएस के कि क्या टीडीएस का कंसेप्ट है, कैसे टीडीएस आया, क्यों जरूरत पड़ी हमें। देन आते हैं हम टीडीएस पार्ट टू, जो कि है payment under TDS, then due dates of TDS return.
जिसमें हम ड्यू डेट्स के बारे में पढ़ेंगे और कौन कौन सी पेमेंट जो हम टीडीएस के अंडर करते हैं। देन आते हैं हमारा टीडीएस अंडर सेक्शन, टीडीएस के सारे सेक्शन जो कि हम पार्ट थ्री में पढ़ेंगे टीडीएस की वीडियो में, जो कि है 192B, 194J, 194C and 194I। तो ये चार मेन सेक्शन जो है सबसे ज्यादा वो हम पढ़ेंगे इसमें। देन हमारा मेन जो होगा जो कि है जर्नल एंट्रीज, वो हम इन चार से छह वीडियोस में हम लोग देखेंगे, जो कि जहां मैंने ये नाम दिया है जर्नल एंट्रीज पार्ट वन, जिसमें हम लोग इंट्रोडक्शन ऑफ जर्नल एंट्रीज या गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग, इनको हम लोग स्टडी करेंगे थॉरली कि किस तरीके से यूज होते हैं, कैसे एप्लीकेबल होते हैं। देन आते हैं फिर हम जर्नल एंट्रीज पार्ट टू में, जो कि है जर्नल एंट्रीज का एग्जाम्पल, किस कौन कौन से एग्जाम्पल होते हैं, डेबिट या क्रेडिट कैसे होते हैं जर्नल एंट्रीज में। Then questions of journal entries part three में हम पढ़ेंगे। पार्ट फोर में हम और क्वेश्चन लेंगे जिसमें हम कुछ और एंट्रीज देखेंगे कि पेमेंट की एंट्रीज कैसे होती है, रिसिप्ट की एंट्रीज कैसे होती है। देन फिर हम आएंगे पार्ट सिक्स पे, जिसमें जर्नल एंट्री विद टीडीएस होगा। देन पार्ट सेवन में हम टीडीएस की, पार्ट सेवन एट में हम लोग टीडीएस के साथ हम लोग जर्नल एंट्रीज को प्रैक्टिस करेंगे। देन हमारा लास्ट टॉपिक होगा प्रैक्टिस जर्नल एंट्रीज, जिसमें आपको तीन या चार जर्नल एंट्रीज दूंगा जो कि आप खुद टैली में ट्राई करके देखेंगे। तो ये है हमारा टैली कोर्स, जिसमें हम लोग जर्नल एंट्रीज से लेकर बेसिक अकाउंटिंग हम सीखेंगे।